नमस्कार, मैं Sheetal P Singh, Satya Hindi dot com पर आपका स्वागत है। देश में मीडिया ने कोरोना को लेकर, भारतीय मीडिया ने, खासकर उसमें टेली मीडिया ने, और उसमें भी जो हिंदी का टेलीविज़न मीडिया है खासकर, उसने जो एक वातावरण तैयार किया था, उसी वातावरण में जो कारण गिनाए गए थे, उसी की गिरफ्त में अब एक बड़ा मीडिया हाउस, जो देश में सबसे पुराना मीडिया हाउस है, Zee न्यूज़, वो आके फंस गया है। हुआ यह है कि इस संस्थान में इस कोरोना की महामारी के वक्त सबसे पहले तो इन्होंने ये नहीं किया कि जो इस महामारी के डायरेक्शंस थे, गाइडलाइंस थी, उसमें ये था कि किसी भी संस्थान में जो खुलेंगे उनमें तैंतीस फीसदी ही कर्मचारी काम करेंगे इस दौरान जो खुलेंगे, वरना तो बंद ही रहेंगे, लॉकडाउन। लेकिन Zee न्यूज़ ने पहले तो इसका कोई पालन नहीं किया, वो सभी कर्मचारियों को उसने काम पर रख, बुलाए रखा, वो लोग आते रहे, काम करते रहे। अब वहाँ जो 18 मई को एक नोएडा प्रशासन का प्रेस नोट है, उससे पता चलता है कि करीब 28 लोग वहाँ संक्रमित हैं जो पॉजिटिव पाए गए। इक्यावन लोगों का टेस्ट हुआ था और 28 लोग वहाँ संक्रमित हैं। ये एक बहुत बड़ी संख्या है किसी एक संस्थान के लिए। पांच लोग ओप्पो नाम की एक फैक्ट्री में ग्रेटर नोएडा में संक्रमित पाए गए और ओप्पो फैक्ट्री बंद हो गई। हम ये नहीं कह रहे कि Zee न्यूज़ बंद कर दिया जाए, लेकिन एक बात बता रहे हैं कि इस तरह से कार्रवाइयाँ हुई हैं। इसी मीडिया ने तबलीगी जमात वाले मसले पर निज़ामुद्दीन में जो उनका हेडक्वार्टर है वो पिछले देखिए सत्तर अस्सी दिन से सील है। ऐसे बहुत सारी जगहों पर ऐसा हुआ है, इस तरह की कार्रवाइयाँ हुई हैं जहाँ इस तरह की संख्या किसी इस मामले में इन्फेक्टेड पाई गई है। लेकिन अब चूंकि एक एक ऐसे समाचार समूह का, ऐसे टीवी समाचार समूह का मामला सामने आया है जिसमें प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से हम ये पाते हैं लगातार कि जो केंद्रीय सरकार है उससे उसकी पक्षधरता बिल्कुल सबको पता है, उनको विशेष किस्म की सुरक्षा प्रदान की हुई है, उनके वो वो भी सरकार की सुरक्षा प्रदान करते हैं अपनी खबरों के द्वारा, और एक ऐसी मिली भगत सामने आती है जिससे इस पूरे प्रकरण में लोगों को आलोचना करने का और कम से कम मीडिया को कटघरे में खड़े करने का मौका मिला है। खुद ट्विटर पर अगर आप जाएं और सोशल मीडिया पे जाएं तो पूरी एक जंग छिड़ी हुई है। एक और zee न्यूज़ के जो आप कहें कि editor in chief Sudhir Chaudhary साहब अपने ट्विटर अकाउंट से युद्ध चला रहे हैं। दूसरी ओर उनको देश भर में लोग आलोचना कर रहे हैं कि उनके साथ सरकार जो है वो हैंड्स इन ग्लोव है और उस तरह से पेश नहीं आ रही जैसा वो दूसरे मामलों में, कोरोना के ऐसे ही मामलों में दूसरों के साथ करती आई है। जो सूचनाएँ हैं उसके हिसाब से जहाँ ये कर्मचारी काम कर रहे थे उस दफ्तर को तो फिलहाल सील किया गया है और इन लोगों ने एक दूसरे दफ्तर में अपना काम शिफ्ट किया है, कुछ इधर उधर चेंज किया है। उसमें दवाओं वगैरह का छिड़काव वगैरह जो सब प्रशासनिक कार्रवाइयाँ होती हैं वो सब हो रही हैं। अब हम जरा इस पूरे प्रकरण की सीक्वेंस पर जाएंगे कि कैसे ये सब पता लगा। अब तक न्यूज़ लॉन्ड्री नाम के एक पोर्टल ने और भड़ास डॉट कॉम का जो पोर्टल है, इन सब में इस पर कुछ खबरें आ चुकी हैं। न्यूज़ लॉन्ड्री ने थोड़ी विस्तृत खबर की है और उसने कोशिश भी की थी कि इनके लोगों से बातचीत हो सक, हो सके और इसको आधिकारिक तौर पर वो पेश कर सकें, लेकिन उनकी ओर से प्रशासनिक जवाब उनको कोई zee न्यूज़ की ओर से नहीं मिला है। हमने भी कुछ कर्मचारियों से उनके बात करने की कोशिश की जिन्होंने अपना नाम छुपाने की शर्त पर थोड़ी बहुत हमको सूचनाएं दी हैं। उसमें ये साफ नज़र आता है कि zee न्यूज़ ने और उसके प्रबंधन ने इस मामले को और इस पूरी समस्या को अपने ऑफिस में जिस तरह से हैंडल किया, वो अगर किसी दूसरे ने किया होता या किसी दूसरे का मामला होता तो अब तक पुलिस और दूसरी कार्रवाइयाँ उस पर बड़ी तगड़ी हो चुकी होती। ये लगभग उसी तरह से है जैसा आरोप हम पाते हैं कि मीडिया ने तबलीगी जमात या दूसरे लोगों पर लगाया, क्या कि मामले को छुपाया गया, टाल मटोल की गई, लापरवाही बरती गई। और यहाँ के मामले में तो हम ये भी पाते हैं कि कर्मचारियों पर जबरन दबाव डालकर उनको वर्क फ्रॉम होम करने की जगह दफ्तर में बुलाया गया। और जो इसका पहला केस सामने आया है उसके साथ तो ये किया गया कि वो नाइट शिफ्ट में काम करता था और आईआईएमसी का पास आउट है और दिल्ली में ही एक बस्ती में रहता है, नाइट शिफ्ट में करता था। तो वो कई दिनों से शिकायत कर रहा था कि उसको बुखार है, उसके सर में दर्द है, उसको तकलीफ है और मैनेजमेंट उसकी टाल मटोल कर रहा था, बल्कि लोगों से ये कह रहा था कि ये बुखार वगैरह के बहाने नहीं चलेंगे और इस पर कार्रवाई हो जाएगी। और उसको इलाज के लिए कहीं नहीं ले गए, वो खुद अपने प्रयास से मेडिकल बीट कवर करने वाले किसी मित्र के जरिए राम मनोहर लोहिया अस्पताल पहुंचा और वहां अस्पताल में जब उन्होंने उसकी जांच की तो पाया कि उसको तुरंत भर्ती करना चाहिए। तो 11-12 की तारीख में ही मई में वो भर्ती कर लिया गया और उसका फिर टेस्ट हुआ। टेस्ट में वो 15 तारीख को रिपोर्ट आ गई कि वो तो पॉजिटिव है, कोरोना पॉजिटिव था। और फिर उसकी वजह से वहाँ काम करने वाले करीब इक्यावन लोगों का जब टेस्ट किया गया तो पाया गया कि 28 लोग कोरोना पॉजिटिव हैं। यानी प्रशासनिक तौर पर जो भी मैनेजमेंट है इस संस्थान को चलाने वाला, उसकी ओर से भारी लापरवाही की स्थिति सामने आई है।
कर्मचारियों को डराने के लिए चौदह तारीख का एक इंटरनल मेल है, जिसे भड़ास ने तो शायद छाप दिया है। इस इंटरनल मेल में एक तरह से चेतावनी दी गई है कर्मचारियों को कि अगर वो खांसी, जुकाम या बुखार वगैरह के बहाने से छुट्टी चाहने की इच्छा करते हैं तो एक तरह से उसमें धमकी है कि वो नौकरी से हाथ धो सकते हैं। न्यूज़ लॉन्ड्री की रिपोर्ट में है कि कई बार ऐसा हुआ है, कई प्रकरणों में ऐसा हुआ है जिसमें एक मामले में 18 तारीख को सुधीर चौधरी भी शामिल हैं कि उन्होंने लोगों को धमकाया है, जबकि वो उस दिन अपने लिए जब ये रिपोर्ट आ गई तो 16 तारीख को ही उन्होंने अपने लिए दूसरे ऑफिस का चुनाव कर लिया था और अपना एक ट्वीट भी किया था शेखी बघारते हुए कि हमारे यहाँ एक कर्मचारी को कोरोना पॉजिटिव पाया गया है, इसलिए मैं अपना स्टूडियो छोटे स्टूडियो में बदल रहा हूँ, दूसरी जगह से करूँगा डीएनए, जो एक अपना उनका मशहूर प्रोग्राम है। तो जब आप zee न्यूज़ का खुद का डीएनए करते हैं तो आपको पता लगता है कि कितनी लापरवाहियां ऐसे संस्थान जो लापरवाहियों पर दूसरे लोगों की महीनों हफ्तों आलोचना किया करते हैं, बड़े-बड़े प्रोग्राम बनाया करते हैं, उनको लगभग अपराधी घोषित कर देते हैं, उनको आतंकवादी तक घोषित कर देते हैं और उसमें तमाम तरह के षड्यंत्र ढूंढ लाते हैं। लेकिन जब वो अपनी, अपनी उनकी व्यवस्था में उसकी जांच की जाती है तो पाया जाता है कि वो इस तरह के अपराधों के खुद ही गुनहगार है। अगर वो अपराध उतने बड़े हैं तो इन पर भी उतनी ही बड़ी कार्रवाई लक्षित होती है। लेकिन खैर, हम इसमें ये नहीं कहेंगे कि प्रशासन को ए करना चाहिए कि बी करना चाहिए। प्रशासन को एक तरह की कार्रवाई सब पर करनी चाहिए। प्रशासन को धर्म के आधार पर या किसी मीडिया रिपोर्ट के आधार पर या किसी भी किस्म के प्रभाव के आधार पर कोई कार्यवाही किसी पर नहीं करनी चाहिए और किसी को इसकी वजह से छोड़ना भी नहीं चाहिए। हम तो यही कहेंगे, जो संविधान सम्मत है वो यही है कि किसी के साथ आप पक्षपात न करें और किसी के साथ विद्वेषपूर्ण ढंग से पेश न आए। तो हमारे सामने जो जानकारियां आई हैं वो जो हम लोगों ने बातचीत करके और इन रिपोर्ट्स में जो अभी तक आई हैं उनमें देखा और हमारी अपनी अपनी जानकारियों के अनुसार कि 15 तारीख को तो पहली रिपोर्ट आ गई थी उस लड़के की जो 11-12 तारीख को एडमिट हुआ है और ये अपने खर्चे से इसने टेस्ट कराया, अपने प्रयास से वो एडमिट हुआ। तो एडमिनिस्ट्रेशन ने इसमें कोई मदद नहीं की है जो zee न्यूज़ का एडमिनिस्ट्रेशन है। एक और सूचना न्यूज़ लॉन्ड्री में कवर हुई है कि एक और कर्मचारी है जिसको पॉजिटिव पाया गया है, तो वो अपनी माँ के साथ रहता है, तो उसने मैनेजमेंट को कहा कि उसकी माँ का भी टेस्ट करा दिया जाए, तो उन्होंने कहा वो आप अपने खर्चे से कराएं, वो आपकी जिम्मेदारी है। बताइए, कोई कर्मचारी आपके यहाँ काम करता है और आपके यहाँ उसको इन्फेक्शन मिलता है, वो इन्फेक्शन लेके वो बेचारा मजबूरी में अपने घर जाता है, वहाँ अपनी माँ को वो इन्फेक्शन अनजाने में दे देता है, वो जिम्मेदारी आप नहीं लेंगे?
तो ये संस्थान जो दूसरों के लिए बड़े बड़े उपदेश दिया करते हैं और पूरे समाज को रोज बैठ के उनका चरित्र चित्रण किया करते हैं और अपने टारगेटेड शिकारों का का एक तरह से वध किया करते हैं, इन लोगों के अपने यहाँ अपने कर्मचारियों के साथ ऐसे रवैया सामने आता है। तो ये बड़ा ही ए, मतलब ठीक नहीं है जिसे आप यूँ कह सकते हैं। और प्रशासन की ओर से जो जानकारी मिली है उससे पता चलता है कि उन्होंने उस हिस्से को, उस फ्लोर को तो सील कर दिया है। ये लोग वहाँ से अब दूसरी बिल्डिंग में चले गए हैं, जो वियॉन वाला इनका एक दूसरा संगठन है उसकी बिल्डिंग में है, ऐसा जानकारी में आया है। 18 तारीख को इनके जो डीएनए वाला प्रोग्राम है, सुधीर चौधरी जब उसको कर रहे थे, उसकी अतिथि थी स्मृति ईरानी। वीडियो इसके अवेलेबल हैं यूट्यूब वगैरह पर, हम लोग कॉपीराइट की वजह से यहाँ नहीं ले सकते। स्मृति ईरानी ने बहुत, आप कहेंगे कि एक सरल तरीके से इनको, इनका पर, पर्दा अलग करके इनको चेहरा इनका दिखा दिया। उन्होंने पूछा इनसे कि क्या आरोग्य सेतु का इस्तेमाल आप लोग कर रहे हैं और इन लोगों के साथ, क्योंकि उसका बड़ा प्रचार प्रचार करते हैं आप, वो जो ऐप है जिसका सरकार और प्रधानमंत्री भी बहुत प्रचार करते हैं। दूसरे उन्होंने कहा कि जो ये कर्मचारी हैं और इनके जो रिश्तेदार वगैरह हैं और जो इनके दोस्त यार जिनसे इनका संपर्क रहा होगा, क्या उनकी भी देखभाल आप लोग कर रहे हैं? उनकी देखभाल बहुत ज़रूरी है, ये तो सब तक फैल रहा होगा। सच्चाई ये थी कि जी इन्हीं सबसे अपने को पिंड छुड़ा रहा था एडमिनिस्ट्रेशन वहाँ का, इसकी शिकायतें हो रही थी तो उनको डांट रहा था ईमेल से और मीटिंग्स में, वीडियो कॉन्फ्रेंस वगैरह करके। जो इनका प्रशासन है जिसमें इनके सीईओ पुरुषोत्तम वैष्णव का नाम बहुत आया है बार बार, हर रिपोर्ट्स में भी हमारे पास भी जो सूचना है जिन कर्मचारियों से बात हुई उन्हीं का नाम आया कि उन्होंने एक ए, मतलब इंटरनल मेल भेज के सबको 14 मई को ही डांट दिया था और 18 मई को एक मीटिंग में सुधीर चौधरी ने उसी बात को दोहराया था। उसके पहले भी कई बार जब जब ऐसे प्रसंग आए तो ये हुआ कि नहीं, zee न्यूज़ में अगर आपको काम करना है तो ये खांसी जुकाम के बहाने नहीं चलेंगे। ये बीमारी जब खांसी जुकाम के ही जरिए आती है और बाद में इस तरह से फैल जाती है, तो अगर आप अपने कर्मचारियों को इस तरह से उनके साथ व्यवहार करेंगे कि वो इसकी शिकायत भी न करें, तो ये तो एक गुनाह हुआ ना इस पेंडेमिक में। यही तो तरीका है, यही तो गलती है जिसके जरिए ये बीमारी फैलती है। तो आप दुनिया भर के लिए ये उपदेश लेके बैठते हैं और आप उनको ये इस या उस पे खारिज करते हैं या गुनाहगार ठहराते हैं, उन पे एक्शन की डिमांड करते हैं। और कई बार आप चूंकि सरकार से आपके जैसे भी संबंध है जिनके बारे में आरोपित है कि वो ज़्यादा ही करीबी संबंध है, एबनॉर्मल पत्रकारिता के संबंध है, तो उन पे लोगों का नुकसान भी कर देते हैं। तो लेकिन आप अपने संस्थान में इन चीज़ों का पालन कहाँ कर रहे हैं? तो ये सवाल तो उठेंगे और ये सवाल उठ गए हैं। तो zee news आज इन सवालों के घेरे में है और ये और बात है कि वो अपनी शेखी से और ढिठाई से उसका उत्तर देने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन सवाल अभी अनुत्तरित हैं और ये अभी उठते रहेंगे। और प्रशासन पर भी ये बहुत बड़ी जिम्मेदारी है कि जब वो एक या दो मामलों में एक इलाके को रेड जोन घोषित कर देते हैं, पूरी पूरी बिल्डिंग सील कर देते हैं, तो अगर वो इस मामले में zee news के साथ कुछ हैंड्स इन ग्लोव है, टाल मटोल कर रहे हैं, या उनके जो जिन लोगों के पॉजिटिव टेस्ट आए हैं उनके परिजनों वगैरह की जांच में कोई एक्टिविटी दिखाते नज़र नहीं आ रहे हैं, तो निश्चित तौर पर या इन पर वैसी ही लापरवाही की किसी कार्रवाई को दर्ज करने में भी लापरवाह है, तो ये एक गंभीर बात है। और मतलब जो लोग इसको बिना किसी पक्ष के एक सीधे सीधे इसको आर पार देखना चाहेंगे, वो यही चाहेंगे कि कानून और कायदा सबके लिए एक जैसा हो, वो किसी के साथ न भेदभाव करे और न किसी के साथ पक्षपात करे। तो satya hindi फिर इस चीज़ को जो जैसा होगा लेके आएगा आपके सामने, और हम लोग इसको फॉलो, जैसे बहुत सारी स्टोरीज को फॉलो हम कर रहे हैं, इसको भी करेंगे और इसमें कोई डेवलपमेंट होगा तो लेके आपके सामने हाजिर होंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।